महान सासक विसविजेता विसविजी राजा समराण अशोक महान जो बहुत धम की अम्याइय हुए हमारे आपके पुर्खे और पूर्वद हुए राजा समराण अशोक महान फिजांकी हम देखेंगे और नमन करेंगे सबी बोली सम्राट शोट महाने की देया है आज शूरी आज दिना भाया नाचिने और आज जिनको ना आज शूरी आज दिना भाया ना और आज दिनको नाज दिनको आज बोली पंस में चन दियो और दुनिया में की दो हैं एकलिकर राज़ में करिये चड़ाई ओड़ा दीनों पॉट्ट आज अच्छनी की पीजेव कताद और अच्छा हो दिश्में अब राई भैराद महानु शासक पिस्विजेई पिस्विजेता राजा सम्राट असोख महानु ने कलिकल राज़ी पढ़ चड़ाई करने के पश्चादा युद्ध में बिजई होने के पश्चाद जिश्में वो बिस्विजेता बिस्विजेई राजा बन गए सम्राट बन गए लेकिन जब वो युद्ध भूमी में गए और वहां बहंकर रक्त पांत को देखा राजा सम्राट असोख महान का हर्दे दहल गया अपने हाथियार को रख दिया और वो भगबान बुद्ध की सरण में आ गया और जब बुद्ध के धम के बारे में जाना समझा तो राजा सम्राट असोख महान जी ने इस भारत के कोने कोने में तो बुद्ध के ग्यान की धारा भाई ही साथी साथ उन्होंने विदेशों में भी भगबान बुद्ध के धम को पहुचाने का काम किया कैसे आज की ये बुद्ध ग्यान चड़्चा में उपस्थी थे मनी परम्ष देश संजे कुमार पूरु प्रधान जी आजाद नगर से आपकी द्रब से सो राष्टी मुद्राओं का सम्मान राप्तु आमरी टीम को मनी संजे कुमार जी की द्रब से ये सो राष्टी वद्राओं का सम्मान आपु आमारू इमको एक बार जोड़ दार्व ताली वदा दिजेगा मनी जी के लिए बोधो ताली एक बने पुत्रा आरा पुत्री आरा भोवन लगना स्था और पुत्री संध वित्रा तहला आपुत्र महिंद्र नहों तहला और एसा ही नहीं मेरे भाई राजा सप्रान अशोप महान जी ने भद्बान बुत्र के धंब का पुचार अशार कराने के लिए विदेशों में बुत्र के धंब को पहुचाने के लिए समझो अपनी संतानों को बलिदान कर दिया ए बहुथे प्रच्छी की डाली आरे पहना लंका लंका कौन राजा समराण अशोप महान की पुत्री शंग मित्रा जो बहुथे प्रच्छी की डाली लेकर कहां पहुची लंका का इस पट्षट्णा जीटे मसे बचया जीट शोप मदा रौत कर्या के ऩचे और पहुची लंका इंद आ हो ए प्रच्छी की डानकी हिर ए पेमका मदान झाल झाल झाल